नमस्कार आप देख रहें न्यूज़टेट अपने से होगी रनवीर सिंग के पास लेकिन पहले इस उदेवीर सिंग जो समाजवादी पार्टी के नेता उनको सुन लेते हैं तमाजवादी पार्टी के वरिश निता पूर्वेमेंसी उद्वीर सिंग साथ है उद्वीर जी बैठक हुई विधायकों की और ख़बर आ रही है कि आपके काफी सारे विधायक टूटने जुडने की ख़बरें तो मेडिया में आती रहेंगे सवाल है कि खुछा Pokémon है उपन बौट होना है सब लोग विधायकों ने संपर किया है वो अग्री कर रहे हैं कि हाँ हम जा रहे हैं भारती जंता पार्टी को वोट देने हैं वो आपकी बात है आपकी और उनकी क्या बात है वो मैं उसमें कैसे बता सकता हूँ हम तो वही बात बता सकते हैं जो पार्टी की बात होगी और हमारे सेवगी रनवीर सिंग हमारे साथ मौझूद हैं तो रनवीर वाकई में काफी चिंता जनक स्थिति एक तरह से कहें समाजवादी पार्टी के लिए क्योंकि आप बता रहे थे दो विधायक तो आपी को कह रहे हैं कि बीजेपी के साथ जा रहे हैं देखे विधायकों ने कन्फर्म किया है कि वो भारती जनता पार्टी के पक्ष में वोट देंगे मैं इस वक्त समाजवादी पार्टी दफ्तर में हूँ यह तस्वीरे देखिए गहमा गहमी हैं विधायकों के मौझूदगी थी एक-एक करके विधायक निकल रहे हैं लेकिन 6-7 ऐसे विधायक हैं जो यहां बैठक में शामिल नहीं हुए और इसके अलावा जो एक लिस्ट हमने बनाई है चुकि सूत्रों का कहना है कि अभी नाम ना चलाई है वो लिस्ट भी हमारे पास है और समाजवादी पार्टी के ही कुछ नेताओं को हमने जब वो लिस्ट दिखाई तो आफ कैमरा वो अग्री कर रहे हैं कि यह विधायक ना बैठक में आया और ना उनसे संपर्क कर रहे हैं तो जाहिर है कि यह सभी वोट तूटने वाले और इसी वज़े से अभी थोड़ दिर पहले जब भार्टी जन्ता पार्टी के विदायक लोग भॉन में बैठे हुए थे विजेपी और उनके सयोगी दलों के उनको बड़े नेताओं ने साथ तोर पर कहा कि हम आठवी सीट जीतने जा रहे हैं लेकिन आपको सिर्फ ये एंशोर करना है कि आपका वोट इंवेलिड ना हूँ जो तैय नियम है जिसको भी वोट देना उसके सामने वन लिखना है उस तरीके से लिखिये कोई गरबड़ी नहीं होनी चाहिए ये इंस्ट्रक्शन है और बीजेपी को एक सप्लिमेंट के तो किसके पक्ष में वोट देंगे लेकिन अगर आठ से दस विदायक जिसमें दो तीन से हमारे खुद बात हुई है वो विदायक अगर तूटते हैं तो बीजेपी को फिर उमा संकर सिंग के वोट की भी जरूरत नहीं होगी और यही विदायक जब क्रॉस वोट करेंगे त तरह से वो यही कह रहे हैं कि वो चुनाव जीत रहे हैं और आज गुपेन 14 से लेके तमाम मंत्री और विदायक वो भी एदावा कर रहे हैं कि बीजेपी आठ वी सीट जीत जाएगी क्योंकि हमने सारा कैल्कूलेशन किया था और उस कैल्कूलेशन के बाद ही आठ वा पत्य तो जाहर है कि यह जो विदायक है यह फार्ठी वी चौड़ सकते हैं, इस्तीफा भी दे सकते हैं और अगर यह नौबत आती है तो जाहर है कि जब उप्चुना होगा तो फिर उसमें यह विदायक महां से बजबूत भी है तो सपा अपनी नंबर भी कम करना नहीं चाहेगी लेकिन जो अनुशासनात्मक करवाई है अगर प्रॉस वोटिंग होती है ये विदायक जाते हैं तो उन पर किस तरह से एक्शन लेगी ये देखने वाली बात होगी कल सुभर 9 बजे से वोटिंग होगी शाम 4 बजे तक और उस वोटिंग के बाद शाम को ही फैसला आ जाएगा तो कल बीजेपी के लिए एक बड़ी जीत हो सकती है क्योंकि सूद्र कह रहे हैं कि सपा के कई होगा है तूटने को तयार बैटे हैं अब पश्चिम बंगाल की संदेश खाली मामले में आज कलकता हाई कोट ने बंगाल सरकार को फटका लगाई कलकता हाई कोट ने कहा है कि टीमसी नेता शाजाज शेक की गिरिफतारी पर कोई रोक नहीं है उसे गिरिफतार किया जाना चाहिए कलकता हाई कोट ने टीमसी नेता अभिशेक बैनर जी के बयान के बाद फटकार लगाई अबी शेख बैनर जी ने कहा था कि बंगाल सरकार इसले शाजाशेख को गरिफटार नहीं कर पा रही है क्योंकि कोट ने पुलिस के हाथ बान रखे है कलकता हाई कोट ने सक्त रुख के बाद T.M.C. ने कहा है कि शाजाशेख को साथ दिनों के अंदर गरिफटार कर लिया जा दिया है अर्विन केजरीवाल आज भी ED के सामने पेश नहीं हुए अर्विन केजरीवाल ने आज कहा कि जब ED खुद कोट गई है तो उन्हें कोट के आदेश का इंतजार करना चाहिए जब की समन पर समन भेज़े जा रहे साथ ही उन्होंने आरोप लगाए कि कई जगह से सान आ रहे हैं बार बार जब ED खुदी कोट गई हुए तो क्या ED को केंदर सरकार को को पर भरोसा नहीं है कोट पर भरोसा रखना चाहिए नवह वो खुदी कोट गए है तो कोट पर भरोसा कोट के आदेश का वेट करें वो गोड़ जो भी आदेश देगा उसके शाब से कर कोट कहेगा भी जाओ तो जाएंगे अब कोट में कारवाई भी चल रही है और साथ में संबन पर संबन भी भेज़े जा रहे हैं तो उनका मकसद बेसिकली है इन्फार्मली कई जगे समय से जाएंगे अब गडबंदन तोड़ दो गडबंदन नहीं तोड़ेंगे वो चाहते हैं कि हम अब उधर कॉंग्रिस अध्यक्ष मलिका जुन खडगे ने अगनी वीर योजना को लेकर राशपती द्रौपदी मुर्मू के हस्तक्षेप की मांग की है कॉंग्रिस अध्यक्ष ने अपनी चिठी में लिखा है कि 2019 से 22 के बीच दो लाख लोगों को सूचना दी गई थी कि उन्हें तीनों सेनाओं में स्वीकार किया गया है अब इन लोगों ने फिजिकल और लिखित परेक्षा पास करने के लिए सभी बाधाओं के बावजूद संगश किया था ये लोग जॉइनिंग लेटर का इंतजार कर रहे थे लेकिन अग्नीवीर योजना लागू कर उनके सपनों को चपना चूर किया गया साथ ही उन्होंने काई कि जवानों के बीच मद्भेत पैदा करने वाली ये योजना है और मलेका जुन खड़गे की चिठी को ट्वीट कर राहूल गांधी ने कहा है कि देश भक्ती और बहादुरी से सराबोर सैन्य अभ्यरतियों के लिए नियाय की लडाई में हम उनके साथ हैं 25 परसंड लोगों को आप रखेंगे 75 को आप रिटार कर देंगे उनके लिए भविश में संभावना बहुत कम हो जाती हैं और सारी भरतिय अगर अगनी पत के मादन से होगी तो यह फौज के लिए को बहुत सकरात्मक नहीं है अब लगबग पौने दो लाख लोग ऐसे हैं जिनको आपने मेडिकल, फिजिकल सर्टेस्ट कर ली, पास कर ली, सर्फ जोइनिंग करानी थी उनको भी आपने मना कर दिया है, तो वो लोग बहुत लंबे समय से धन्ना दे रहे हैं, पौने दो लाख लोग हैं, लड़के हैं उनको भी आपको इजस्ट करना पड़ेगा, कोई कि आपने उनको भरती किया था बीजेपी में शामिल होने के बाद, उन्होंने कॉंग्रूस के साथ नाराजगी की वजह बताई, गीता कोड़ा ने का कि कॉंग्रूस का वास्ता सिर्फ परिवार बात से है और उन्हें तुष्टी करन से फुर्सत नहीं है और गीता कोड़ा के बीजेपी में जाने पर जारकन मुक्ती मोर्चा ने बीजेपी पर तंस कसा, जेमेम ने ट्वीट करका है बीजेपी के लिए अत्यंत गर्व और खुशी का क्षण है, अब खोड़ा दंपती सबसे पाक साफ और कल से उन पर चल रहे सारे केस या तो खत्म या ठंडे बस्ते में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज रेलवे से जुड़ी करीब दो हजार परयोजनाओं का उद्खाटन और शिला न्यास किया 41,000 करोड से ज्यादा की परयोजनाओं में जादातर परयोजनाएं रेलवे इंफ्रस्ट्रक्टर से जुड़ी हैं इन में 554 रेलवे स्टेशन को अमरित भारत स्टेशन योजना से जोड़ा जा रहा है साथी करीब 1500 ऐसी योजनाएं हैं जिन में रेलवे, ओवर ब्रिज और रोड अंडर ब्रिज शामिल है कोसगार्ट में महिला अधिकारियों के पर्मिनेंट को लेकर सुप्रीम कोटने के इन सरकार को एक बार फिर से पटकार लगाई सुप्रीम कोट ने याचिका पर सुनवाई करते में काये कि आप महला अधिकारियों को या तो पॉमिनेंट कमिशन दीजिये वरना हम आदेश जारी करेंगे अब इस मामले में एक मार्च को सुनवाई होगी उत्तर प्रदेश पे बनरे डिफेंस कोरिडोर की पहली योनिट का उत्खाटन आज कानपूर में हुआ इस मौके पर सेना प्रमुक जेनरल मनूच पांडे, मुखे मंत्री योगिया दितनाथ, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग और अडानी समू के करण अडानी भी मौजूद थे ये यूनिट अडानी समू ने तयार की है और इसका नाम है अडानी डिफेंस एंड एरोस्पेस रक्षा उत्पादन के शेत्र में नई छला कानपूर में अडानी डिफेंस एंड एरोस्पेस शुरू हो गया है ये पंद्रसो करोड के निवेश से एशिया का सबसे बड़ा गोला बारूत कारखाना होने जा रहा है ये कारखाना अडानी समू ने तयार किया है इस मौके पर मौजूद यूपी के मुख्यमंतरी योगी आदितिनाद ने इसे एक एतिहा सिक्मों का मताया भारत को सुरक्सा के छेतर में नकेवल आत्मनिर भरता बलकि इसके माध्यम से हम नकेवल अपने स्वेम की आउसिक्ताओं की पूर्ती कर सके बलकि देश की सुरक्सा और आंत्रिक सुरक्सा की तिटिकों सिद्र exceptions बनाने के साथ साथ इस शेत्र में जो दुनिया की आउसिक्ता है उन आउसिक्ताओं की पूर्ती करने में भारत अपना योगदान दे सके इसके इसके लिए उत्तरब्रदेश काया एक महत्तुपूर्ण केंद्र जो छे नोडस में विक्सित हो रहा है यहाँ एक मील का पथर सा इस यूनिट को रक्षा शेत्र में आत्निर्भरता के लक्ष की ओर एक बड़ा कदम माना जा रहा है इसलिए इस आयोजन को स्वा रक्षा नाम दिया गया है देश के लिए भी और दुनिया के लिए भी भारतिय सेना के प्रमोग जनर्रन मनोज पांडे ने कहा कि सेना के इस मौके पर रक्षा मंतरी राजनास सिंग ने कहा कि देश की रक्षा जरूरतों में कोई कसर नहीं रहने वाली है अपनी जियो पॉलिटिकल रियल्टीज को देखते हुए भारत के लिए आयहावश्यक हो जाता है कि अपने रक्षा च्छत्र को मजबूत बना कर रखें साथी भारत जैसा महान यों प्राचीन सभ्यता वाला देश भारत जैसा विशाल अर्थवयोस्था वाला देश अगर विश्व पटल पर सिग्रिफिकेंटली कांट्रिबूट करना चाहता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि भारत की स्ट्रेजिक आटानमी मेंटेंड रहे प्रक्षा शेत्र में एहम निवेश कर रहे अदानी समूने देश के प्रती अपनी प्रतिवधता फिर दो रहाई है India is not just rising, India is ascending This ammunition and missile complex stands as a testament to that ascent A giant leap towards securing our borders and empowering our brave soldiers पर हमारा ये सपर उत्तर प्रदेश सरकार की बेमिसाल सहयोग के बिना संभव नहीं हो सकता था मैं इसके लिए मान्य मुख्यमंत्री श्री योगी जी का धन्यवाद करता हूँ Sir, आपने good governance को प्रत्मिक्ता देने के साथ transparency को बढ़ावा देते हुए जिस तरह से process को streamline करने का निश्य लिया है आपकी इसी निश्य ने इस factory को सिर्फ पंद्रा मैने में पूरा करने में अहम भूमिका निपाई है बविश्य को देखते हुए हम मानते हैं कि ये facility एक लंबी कहानी का पहला chapter है ये सिर्फ एक factory नहीं है बलकि हमारी self-sufficiency और strategic autonomy की उचाईयों तक ले जाने वाला मंच है together let us transform this inauguration ceremony into a catalyst for action translating the potential of this complex into a resounding reality let us continue to work hard towards a future where India stands tall on a global stage not just as a self-reliant nation but as an inspiration for others would like to close with a few lines which have always inspired us to do more for the country लेरों से डर कर नौका पार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती मार्च से यहां से तोप गोलों की delivery भी शुरू हो जाएगी आदानी सम्मू ऐसी और दो यूनिट पर काम कर रहा है कानपूर से तनिश पंजाबिक रिपोर्ट